Hello traders, welcome to Bank Nifty analysis video for twelfth of September. अगर हम फ्राइडे का चार्ट एनालाइज करें, फाइव मिनट्स Bank Nifty चार्ट, तो हमें क्लियरली दिखाई देता है कि Bank Nifty gap up opening के बाद जब इनिशियल मॉर्निंग हाई पे जो लेवल पे सपोर्ट लिया था वो सपोर्ट को Bank Nifty ने इंट्राडे ब्रेक किया और उसके नीचे सस्टेन होके उसी के नीचे क्लोजिंग दी है। तो कल के दिन देखिए मेरे लिए कुछ की लेवल्स जो मैंने प्लॉट किए हैं, पहले तो उनको नोट कीजिए। और मेरे लिए ये जोन काफ़ी इम्पोर्टेंट हो जाता है Bank Nifty में। जब तक Bank Nifty इस जोन के नीचे है तो मेरे लिए Bank Nifty बेरिश रहेगा। I will be looking to short. माना कि हायर टाइम फ्रेम पे we are in an up trend, लेकिन I am planning कि कहीं ना कहीं हमें एक रिट्रेसमेंट मिल सकता है। सो, देखो, this is an early call that I am trying to give. ज़रूरी नहीं कि यहाँ से Bank Nifty रिवर्स होगा, हो सकता है कि अपना ट्रेंड कंटिन्यू करे, लेकिन उसके लिए हमें कुछ कंफर्मेशन की ज़रूरत है। uh, तो अगर इस जोन के ऊपर Bank Nifty निकलता है तो I can expect it to go and test forty thousand six fifty odd levels first. और यहाँ पर अगर होल्ड करके ब्रेकआउट देता है तो यहाँ पर मैं इंटरेस्टेड रहूँगा लॉन्ग जाने के लिए। लेकिन अगर Bank Nifty मान लेते हैं कि थर्टी फोर फोर सेवेंटी से थर्टी फोर फाइव हंड्रेड लेवल्स के आसपास ओपन होता है एंड uh, अगर इस लेवल पे धीरे धीरे यहाँ पर क्लाइंब करके सस्टेन करता है, I would believe that the up trend is still intact. लेकिन अगर ओपन होते ही इस जोन का जोन के नीचे ब्रेकडाउन देता है और ट्रेड करना शुरू करता है तो ये ट्रेंड लाइन मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगी। जैसे ही इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकडाउन मिलेगा, मेरा फर्स्ट टारगेट ओपन होता है जो है forty thousand two fifty odd levels. यहाँ पे हमें एक टू हंड्रेड एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज भी मिलेगा। उसको ब्रेकडाउन करने के बाद जो नेक्स्ट सपोर्ट लेवल्स निकल के आ रहे हैं वो है in the range of forty thousand one hundred से लेके फोर्टी थाउजेंड। तो यहाँ पे अगर हम राइट स्पॉट पे शॉर्ट करते हैं तो we can expect a three fifty point target. Target one would be almost two hundred points and another one fifty points would be my second target. So this is my plan uh, going uh, tomorrow कि इस ट्रेंड लाइन के ब्रेकडाउन पे I will be looking to short and इस जोन के ऊपर I will be looking to go long, long for the target of almost 175 to 200 points on the upside. और फिर यहाँ पर आने के बाद, ये टारगेट अचीव होने के बाद देखेंगे कि अगर Bank Nifty यहाँ पर कंसोलिडेशन करता है तो हाई प्रोबेबिलिटी हो जाएगी कि इस जोन के ऊपर निकल जाएगा। अगर यहाँ से Bank Nifty रिजेक्शन लेता है तो हो सकता है कि Bank Nifty इस जोन में फंसा रहे, which is again a good sign, because अगर हायर लेवल पे होल्ड कर रहा है तो आज नहीं तो कल we can expect a breakout on the higher side. So this is my plan uh, for Bank Nifty uh, in tomorrow's trading session. अगर आप मेरे Telegram चैनल से नहीं जुड़े हो तो you can join my Telegram channel. वहाँ पर मैं कुछ लाइव अपडेट शेयर करता रहता हूँ, जो भी whatever I see in Bank Nifty charts. And if you have like this short analysis video, please do like and share this video with your friends. First of all apologies कि मैं ये काफ़ी दिनों के बाद बना रहा हूँ। जैसे मैंने पहले अपने वीडियोस में बताया था, I was travelling, I was almost month and half I was travelling, and uh, I also had a couple of uh, holiday uh, holidays in between, visited couple of countries, and now I'm back full time. So you can expect कि मेरे ये analysis videos uh, अब regular आएंगे, and uh, I will be very active uh, in trading as well. So see you soon in my next video. Till then, good night, and uh, hope you guys have a good trading day tomorrow.